मेरा नम है इलाई शेन और कल मैंने स्लग तेरा का सफर तै किया जो मेरे लिए इतना मुश्किल नहीं था हमें यहाँ सेफ रहने के लिए स्लग्स प्रिंग करने पड़ते हैं मेरे नए दोस्तों की वज़ा से मैं इस कॉंपटिशन में पहुचा हूँ जहां मुझे कुछ स्लग्स जीतने होंगे तुम जल्दी करो पहला राउंड आग्रा स्कॉच पास गुपा में शुरू होगा अब मुझे सिर्फ और सिर्फ जीतना है वावारी शुक्रिया प्राउंटो यह चटाना पे चड़ना आसान गामा नहीं है मैं अभी गिरने वाला था वो भी चाथी बार वो तो तुम मेरे हुनर की वज़ा से बज़ गई जी वरना यहां तक लाना किसी आम आदमी का काम नहीं हाए बढ़िया तुम दोनों अब तक कहा रह गई गई क्या मैं तो तेज़ चला था ना पर तुम सीधे रास्ते से क्यों नहीं आए क्या यहा ँने के लिए रास्ता भी है आज अब मेरे साथ हो तो तुम्हें ढरने की कोई ज़रुवत नहीं मैं तो बस तुम्हारी बुराई से लड़ने के लिए तुम्हें ट्रेन करना चाहता था अच्छे बात ये है कि तुम पंच गए अब सवाल ये है कि तुम्हारा मुकाबला किस से है संभल कर लड़ना वनना तुम्हारा भी यही हाल होगा संभल कर ये लावाले इस तुम्हें जलाकर राक कर सकते हैं आईजी अरे वाब रही वैसे ये बहुत ख़तरनाक था पर साथ ही उतना ही मसेदार गी द्वंद्वयुत के लिए ये हमेशा ऐसी ख़तरनाक गुफाई चुनते है क्या अरे फाहा अगल मत बनो तॉर्णूमिंट का हर एक मुकाबला अगल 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 गुफाई में ही होता है शायद सबसे ख़तरनाक गुफाई उन्हें फाइनल मैच के रखा होगा यही तो प्राबलम है मैच किस से है और किस तरह की है ये वो मैच शुरू होने से पहले नहीं बताते क्या पता मुझे शायद एक शाप शूटिंग मुकाबला करना पड़े या किसी मशीनी जानवर से लड़ना पड़े कुछ भी हो सकता है वो सब मुझ पर छोड़ दो मैं अपनी भविश्यवानी जानने की कला से तुम्हे सब कुछ पहले ही बता दूँगा ना जान से सुनो ये वन और वन फाइट है तकड़ा मुकाबला बताने के लिए शुक्रियाश कोई बात नहीं तुम्हा के लिए तो मेरी जान भी हाँ भी रही ना दोस्ट तुम्हे कभी बताये नहीं कि तुम्हें लावा से परेशानी नहीं होती अब नहीं बचोगे ये वाला मैंने सबसे आखिर के लिए रखा था मैंने भी हमें हमारों पिने मिल गया इलाई शेग जो चाहें ले लो मिस्टर शेग मुझे पता है तुम कौन सा चुनोगे मैं तुम्हें बहुत मिस्स करूँगा तुम्हारा ट्रेशर बहुत अच्छास लग है पर मैं उसे नहीं लूँगा मुझे भी उतना ही बुरा लगेगा अगर किसी ने बोपी को मुझसे ले लिया तुम्हें एक आर्मशल्ट हो है ना मैं किसी मुकाबले में तुम्हें तोप की गोलों की तरह इस्तुमाल कर सकता हूँ तो क्या कहते हो मैं तुम्हें बुलाऊंगा बैंगो तुम्हें पसंद आया ना तो मेरे पहले मैच की शुरुवाद बढ़िया रही है ना प्रॉंटो प्रॉंटो तो तुम यहां हो हाँ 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 बोलो मैं यहां हूँ तुम हार गए तो मैं कोई या नहीं नौकरी नहीं ढूड़ रहा पर तुम्हें देख कर लगता है कि तुम जीत गए हो तो क्यूना हम एक दूसरे पर इल्जाम लगाना बंद गर रही ही और आगे के मुगाबले के बारों में सोचें हमें हमारा विनर मिल गया वो है चांपूल कमराजिलेशन्स मैं भी मेरा पहला राउंड जीता हूँ मैं तुम्हें नहीं जानता हडोसर में से क्या मने तुम्हें बताए कि तुम्हारी जीत पर मैं कितना खुश हूँ अगला मुकाबला है दे किंग आफ स्लिंग का ट्रिप्डिस दिख से अब अपनी हार मान लो किंग आफ स्लिंग के सामने ये तुम्हारी बत पक के लिए ये फड़ फड़ाने के लिए और इस वाले से मेरी जीत वक्ती क्या बात है पर लगता है कोई हार गया है न कहीं कहा तुम्हें देखना चाहिए था कैसे मैंने उसे धूल चटाई कितनी बार कहा है कि जब काम कर रहा हूं तो डिश्ट अब मत करो तुम्हारी बात क्यों सुनूँ वो छोटा शेन अभी तक अलिमिनेट नहीं हुआ सूत्र ने बताये कि वो बहुत अच्छा खेलता है आपको नहीं लगता कि वो हमारे लिए एक मुसीबत बन सकता है दस साल बाद शायद बस पर क्या आप चाहते कि मैं उस पर अभी वी नज़र रखूँ निकलो यहां से मैं समझ किया मुझे क्या करना है कमोन दोस्तों और तेज हम अभी तक रॉक लॉक गुफा के आधे रास्ते तक भी नहीं पहुंचे और मुकाबला बस आधे घंटे में शुरू होने वाला है कॉर्ड मैं तुमसे पूछने ही वाला था केव ट्रोल्स असल में बहुत अच्छे इंजिनियर्स होते हैं न अब मैं खुद की क्या तारीब करूँ तो फिर तुम स्लक्स लिंगा क्यों बने मेरा समुदाय चाहता था कि मैं अपने डाट का बिजनस समालू आज हम जितने भी ब्रिज इस्तिमाल करते हैं वो मेरी ही फैमली ने बनाए है पहरा उत्तर तोड़ने से कई ज्यादा मजा स्लक्स लिंगिंग में आता है क्यों आज बिल्कुल सही गाजी और मैं एक बहुत ही भाईतरी ट्रेगर परिवार से हूँ न तुम्हारी क्या कहानी है ट्रिक्सी मैं ठक चुकी थी ये देकर कि कुछ बदमाश मेरे घर में खुसकर परिशान कर रहे थे अखे शेन की जगे किसी ना किसी को तो लेनी ही थी मेरे अलावा कोई भी इसकाम को करना नहीं चाहता था इसलिए मैं फिल्म बनादी हूँ ताकि लोगों को पता चल सके कि फ्लक्टेरा में क्या अच्छा हो रहा है और क्या बुरा और एक्स्प्लोर करना मेलेनाइट की सबसे बड़ी कला है जी इससे मुझे याद आया हम सब आखिर है कहा प्रॉंटो मैं तुम्हें एक शॉटकट से लेका आया हूँ ना वो तो शैडो क्लैन मार्किंग्स है क्या ये उनका इलाका है है नहीं था पर अब कई सालों से उनको किसी ने नहीं देखा दोस्तों मुझे लगता है अब वो वापिस आ गये है कौन शैडो क्लैन मुझे हमेशा से उन्हें देखना था और अकर तुम उनके सरा भी नसीग गए तो तुम उन्हें पहली और आखरी बार देखोगे तो अब क्या करें भालो भालो ये इलाई क्या कर रहा है अब भागो यहां से तुम लोग यहां से निकलो मैं उनका ज्यान बटाता हूँ ये एक अच्छा आइडिया नहीं था और क्या हमें उसे बचाना चाहिए तुम सोच क्या रहे थे पता नहीं मैं क्या सोच रहा था मेरे डाड कहते थे कि उनसे निपटना आसान है जब वो गुफा की रक्षा करते थे तब उनका हमेशा इनसे सामना होता था हाँ पर तुम्हारे डाड थे विल शेन और तुम बहुत बड़े पागल रॉक लॉक गुफा उम्मीद है कि इस राउंड में कुछ अच्छा होगा करते हैं कि जब से पैदा हुए और ये तीनों कुछ करने से पहले ही जान देते हैं कि उन्हें करता क्या है आप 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 तुम सवा मैच का मरवा ले रहे हो वो भले ही विल शेन का बेटा है पर उसे ये सारी चीजा मैंने इसिखाए ना उस पर फिर से हिट मारो ब्रादार ठीक है सिस्टर वो रुको उन तीनों में से एक लड़की है हमें भी उनकी तरह एक जुट होकर लड़ना चाहिए अपने स्लक्स दिखाओ कॉड तुम फॉस्फरो का इस्तमाल करो ट्रिक्सी आरकेंड हमारे कामाएगा उसके बाद बारी है बैंगा की एक नए स्लक को समझने में कई हफ़ते लग जाते हैं ही इलाए और कभी-कभी तो महीने तुम शूट तो कर लोगे पर अंचाम तेरा बहुत मुश्किल होगा ऐसा सरूरी नहीं कि तुमने जो स्लक जीता है वो वैसा ही करें जैसा तुम चाहते हो मैं जानता हूँ मैं ये पहली बार कर रहा हूँ पर मुझे इस पर पूरा भरोसा है कॉल तुम उनका ध्यान कीजो फिरे इसारे पर इंततार करना जाओ अमेद है और इसमे ताम्याब होगे वो देखोगा अभी अहाँ देखा ये मेरी भाइतरी इंचाल आए विनासे प्रीम शेल येस हाइब फाइब ओ चलो भी सब लोग देख रहे हैं ठीक है कोई बात नहीं गुड हमें आगे भी इसी तरह खेलते रहना चाहिए ये बाद अलत नहीं होने चाहिए मोरिस मेरा वक्त बहुत कीमती है ड्राइवर रॉकलॉफ कुफा ले चलो डॉक्ट्र ब्लैक को स्लग मैच देखनी है तो चलो देखते हैं कि इस नए शेन में कितना दम है अप हमें लटेखते हैं ये बाद को बाद को बाद को बाद को क्या बात है इलाई, कॉंग्रेट्स मैंने अभी सुना, मुझे माफ करना नहीं, मैं जीत गया, मैं फाइनल्स में हूँ हाँ, और तुम्हारा मुकाबला जॉन बुल के साथ है देखो उसने मेरा क्या हाल किया है तुम में हुनर नहीं है और नहीं तुम्हें वो बात है जिससे तुम उसके रामस से लड़ सको मुझे ये कहने में खुशी नहीं हो रही पर वो तुम्हें अहरा देगा इलाई क्या इलाईशन आटोग्राफा नहीं दे ना कोई बात नहीं ना उसकी जगा मैं दे दूगा दूग टिर्वेनिन एक्स्प्रेस और इसमें देखो पैसेंजर कौन है डॉक्टर ब्लाक वो यहां क्या रहे है तुम में से एलाईशन कौन है शांत रहो बब वैसे ये है कौन डॉक्टर थाडियस ब्लाक तुम्हारे पापा ने कभी बताया नहीं लोग कहते हैं कि आखरी बार तुम्हारे डाइड को इसी ने देखा था अभी अभी जो तुम्हारे दोस्तों ने का वो सच है विल्शेन एक सच्चा ही रो था आज मैं उन्हीं की वज़ा से जिन्दा हूँ क्यों न हम कहीं और चल कर बात करें मेरे दोस्त भी मेरे साथ आएंगे हाँ हाँ क्यों नहीं घबराओ मत दोस्तों हम सिर्फ बात ही करेंगे खुद की ट्रेन होने का फायदा ये है कि तुम कभी भी और कहीं भी वड़े आराम से सफर कर सकते हो कितना साफ थाई जी ऐसा लग रहा है जैसे मैं हवा में दे रहा हूँ तो विल्शेन का एक बेटा भी है मुझे तो पता ही नहीं था शेन के परिवार के काफी राज हैं क्या आप मेरे पापा के दोस्त थे? दोस्त? ऐसा कह सकते हो पर तुम्हारे पापा और मेरे बीच कुछ गलत फहमिया थी पर वो तो पुरानी बाते हैं अब हम दोनों एक नई दोस्ती के शरुवात कर सकते हैं क्या पता आगे चल कर एक साथ काम करें मुझे पता चला ही कि तुम्हारे पास लग्स की कमी है इसे मेरी तरफ से एक तौफा समय है उस लग्स को क्या हुआ है? क्यूं? मैंने उसे और बहतर बनाया है आ लेकिन मेरी पहली कुछ कोशिशें ज्यादा कामियाब नहीं रही पर अब ये मेरी रचना है ये कोई रचना नहीं है तुमने इसे बना दिया है एक तरह का गूल गूल? अच्छा नाम है तुम स्लक्स के साथ ऐसा नहीं कर सकते वो यहां के हर ताले की चावी है तुम स्लक्स तेरा को बर्बाद कर दोगे ये मैं पहले भी सुन चुका हूँ मैं ही बेबकूफ था जिसने सोचा कि तुम मुझसे दोस्ती करोगे अब जाओ यहां से इस चोटे से मुकाबले में तुम भले ही खुद को हीरो समझ रहे हो पर अगर फिर कभी मेरे राश्टे में आए तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो शायद बोपी जानता है और वो तुम्हें पसंद नहीं करता और नहीं मैं मैं यहां का नया शेन बनूँगा इसकी आदर डाल लो वो उसे जए एक बच्चा है उससे हमें कोई खत्रा नहीं बास पर ये मत भूलो कि वो भी एक शेन है और जब लोगों की रक्षा ये नया शेन करेगा तब ये हमारा काम दिगाड सकता है डॉक्टर ब्लाइक आपको क्या चाहिए कि तुम आज के फाइनल्स में जीटो पर मेरी लडाई एक बच्चे से है एक बच्चे से नहीं एक शेन से है एक शेन को कभी कम मत समझना मुझे तुम्हारे एस लक्स नहीं चाहिए अपनी हद मेरा हो वरना तुम जानते हूं मैं क्या कर सकता हूं तुम मेंसे उस बच्चे के खिलाफ इस्तमाल करोगे तुम बाद जो भी हो अपने डैट की वज़े से हो उन्होंने ही तुमें सिखाया होगा शायद तुम नहीं जानते मेरे पापा कबके जा चुके है और मुझे ये चलाना किसी ने नहीं सिखाया इलाए बात कम करो और याद करो जो मैंने तुमें सिखाया है ज़र अप फिर बताओगे लाक्टिंग कर सबक मात मत करना तुमें ज़र इंजरी तुमें सिखाया है मौत हुआ पार इसे शाबाश एलाई आखरी शोट है बोपी जीत करें आना तार्ब्समument है, है तार? ओर वा गिंदा है त वह उहा है? इलाइशें, तुम्हें एक्स्वर्ट नेरा होगा माफ करना दोस्तों, किसी एक को जाना होगा मुझे तुम्हारे सलक्स नहीं चाहिए ये मेरे लिए काफी है ये तो घूल है, ब्लाक ने तुम्हें दिया है न तुम्हें इससे क्या, भगो यहां से मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं, मेरे पास ऐसा कई और भी है अगर तुम भी एक शेन बनना चाहते हो तो बेटा, सलक्स तेरा की हिफाज़त करने की जिम्मेदारी तुम्हारी है तुम एक शेन हो, तुम मेरे अच्छे बेटे हो जो भी तुम्हारी मर्जी हो, मुझे तुम पर नाज है मैं पूरी जिंदगी सलक्स को स्लिंग करके एक शेन बनना चाहता था और मैंने सोचा था ये सब मैं अपने पापा के साथ करूँगा लेकिन अभी ये सब मुझे अकेले ही करना होगा देखो तुम अखेले खुछ नहीं करोगे क्योंकि ये प्रांटो इस सफर में तुम्हारी मदद करेंगा नाजी और मैं तुम्हें हर मुझकल से बचाऊंगा कभी भी कहीं भी और मैं सलक्टरा के लोगों को ये बताऊंगी कि शेन के परिवार से कोई वापिस आ चुका है इसमें बहुत खत्रा है हमें खत्रों से खेलने की आदत है मेरे साथ रहोगे तो खत्रा बढ़ता ही जाएगा मैं हर रोज ऐसी जीता हूँ हमें उस डॉक्टर ब्लाक जाना होगा वो और मासूम स्लक्स को गूल बना इससे पहले उसे रोकना होगा ये हुई ना बात ठीक है हम है शेन गैंग तो कहां से शुरुवात करें कोई बच्चा मुझे शाएग हमें जवाब मिल गया यास्दा कि झाल भॉण बच्चा मुझे